हेलो बच्चों, सुबह सुबह जब हम नींद से जागते हैं तो आसपास पक्षियों के चहकने की आवाज़ से मन प्रसन्न हो जाता है और हमें दिन भर काम करने के लिए ऊर्जा मिलती है। यह पक्षियों की दुनिया भी बड़ी निराली होती है। वे कभी आसमान पर ऊंची उड़ान भरते हैं तो कभी पानी में डुबकी लगाकर अपना शिकार पकड़ते हैं। यह दुनिया एक पहेली है। अगर एक बार नज़र उठाकर चारों तरफ हम देखें तो मन में हर विषय को जानने और समझने की तीव्र इच्छा होती है। वैसे हम एक छोटी सी लड़की के बारे में पढ़ेंगे जो एक पक्षी से कविता के रूप में बात कर रही है, जिसे लिखी है कवयित्री गिरिजा रानी अस्थाना। कविता का शीर्षक है Chidiarani. Chidiarani Chidiarani, हमें सुनाओ एक कहानी। क्या तुम दिन भर करती हो, कहाँ कहाँ तुम उड़ती हो? जब तुम जाती दूर आकाश, क्या जाती चंदा के पास? सागर तट जब तुम जाती हो, किससे मिलकर तुम आती हो? दूर देश भी क्या तुम जाती, लंदन पेरिस घूम के आती? काश जो होते मेरे पंख, उड़ती मैं चिड़िया के संग।
बच्चों, इस कविता की पहली पंक्तियों में हम देख रहे हैं कि एक छोटी बच्ची चिड़िया को देखकर उसके मन में कई सवालें हैं। वह चिड़िया से पूछ रही है, Chidiarani, दिन भर तुम क्या करती हो? उड़कर तुम कहाँ-कहाँ जाती हो? क्योंकि हम जानते हैं कि चिड़ियों के पंख होते हैं और वे उड़कर एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। यह सब कहानी छोटी बच्ची चिड़िया से सुनना चाहती है। दूसरी पंक्तियों में हम देख रहे हैं कि वह चिड़िया से पूछ रही है, दूर आकाश में जब तुम उड़कर जाती हो तो क्या तुम चंदा के पास जाती हो? हाँ बच्चों, अक्सर हम देखते हैं चिड़िया जब ऊंची उड़ान भरते हैं तो हमें दिखाई नहीं देते हैं। इसीलिए वह चिड़िया से चंदा के पास जाने के बारे में पूछ रही है। चिड़िया ऊंची उड़ान के साथ-साथ कभी जमीन पर, कभी पेड़ों के डालियों पर, फिर पानी में भी तैरते हुए दिखाई देते हैं। समुद्र के किनारे बैठी हुई चिड़िया किससे मिलने के लिए जाती है? छोटी बच्ची यह जानना चाहती है। तीसरी पंक्तियों में भी हम देख रहे हैं कि वह चिड़िया से पूछ रही है, लंदन, पेरिस जैसे देश भी क्या तुम घूमकर आती हो? बदलते मौसम के साथ चिड़िया भी दूर दूर देश उड़कर जाते हैं। चिड़ियों के पंख में इतनी दम होती है कि वे महीनों भर आसमान पर उड़ते रहते हैं। इसीलिए आखिरी में कवयित्री इस छोटी सी बच्ची के द्वारा कह रही है कि काश जो होते मेरे पंख, उड़ती मैं चिड़िया के संग। हाँ बच्चों, हमारे पास सब कुछ जानने समझने के लिए दिमाग है, परंतु चिड़ियों के जैसे आसमान पर उड़ने के लिए पंख नहीं है।
कविता से हमें यह सीख मिल रही है कि चिड़िया हमेशा फुर्तीला रहती है। वैसे हमें आलस को छोड़कर चिड़िया जैसे फुर्तीला होना चाहिए। अगर हम फुर्तीला होंगे तो अपने बुद्धि ज्ञान के द्वारा चिड़िया जैसी हमारे नाम का ऊंची उड़ान भर सकते हैं। इस कविता से हम कुछ नए शब्द पाते हैं। इसका सरल अर्थ को जानें। आकाश, आसमान, चंदा, चांद, सागर तट, समुद्र का किनारा, संग, साथ। कुछ शब्दों के अर्थ समान होते हैं। इन शब्दों को हम समानार्थी शब्द या पर्यायवाची शब्द कहते हैं। यहाँ कुछ ऐसे शब्द को जानें और अभ्यास करें। चिड़िया, खग, पक्षी, सागर, समुद्र, सिंधु, आकाश, नभ, आसमान, चंदा, चांद, चंद्रमा। इस कविता से संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर को जानें और अभ्यास करें। चिड़िया उड़कर कहाँ कहाँ जाती है? चिड़िया उड़कर दूर आकाश, सागर तट और लंदन पेरिस जैसे दूर देश जाती है। चिड़िया कहाँ रहती है? चिड़िया पेड़ों की डालियों पर अपना नीड़ बनाकर रहती है।
आप चिड़िया से क्या सीख सकते हैं? हम चिड़िया से यह सीख सकते हैं कि हमें आलस होकर वक्त बर्बाद नहीं करना चाहिए। चिड़िया जैसे फुर्तीला होना चाहिए।